हाँ तो बच्चों, आज हम Class-12th PHYSICS के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन में जो चैप्टर है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, उसमें न्यूमेरिकल्स को देखेंगे और उससे पहले हम फार्मूले देखते हैं। तो इस चैप्टर में जो फार्मूले आएंगे वो तो हमने लिख दिए हैं। उसमें से सबसे पहला जो फार्मूला है वो है phi B is equals to B A cos theta. Phi B क्या है? चुंबकीय फ्लक्स है, बी चुंबकीय क्षेत्र, ए है प्लेट का क्षेत्रफल। किसी एक सतह से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। और जो दूसरा है वो फैराडे के द्वितीय नियम है, ठीक है, E is equals to minus का N D D T of phi और I is equals to E upon R. E है विद्युत वाहक बल, आर प्रतिरोध, आई धारा है, एन है फेरों की संख्या, ठीक है। अगला है स्वप्रेरण गुणांक, ठीक है, या स्वप्रेरकत्व, एल बराबर एन फाई अपॉन आई। तो कुंडली में एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चुंबकीय फ्लक्स में जो परिवर्तन होता है उसी को क्या कहते हैं? चुंबक, वो जो कुंडली का स्वप्रेरकत्व कहते हैं, ठीक है। और इस स्वप्रेरकत्व की घटना में ई का मान कितना होता है? विद्युत वाहक बल E is equals to minus L D D T of I. अब किसी जो की कुंडली होती है उसमें ऊर्जा कितनी होती है, तो ये होता है डब्लू या यू, यू बराबर एक बटा दो एल आई स्क्वायर, ठीक है। अब अन्योन्य प्रेरण घटना क्या होती है, उसमें दो कुंडलियाँ होती है। पहली कुंडली के विद्युत वाहक बल ई वन, दूसरे के लिए हम क्या मान लेंगे ई टू। तो द्वितीय कुंडली में जो भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है तो ई टू है द्वितीय कुंडली का विद्युत वाहक बल, एम है अन्योन्य प्रेरकत्व या अन्योन्य प्रेरण गुणांक, और D D T of I one यानी कि प्राथमिक कुंडली में प्रवाहित धारा I one है। एम का मान क्या होता है, ठीक है, ये होता है N two phi two upon I. तो प्राथमिक कुंडली में एकांक धारा या एक एम्पियर धारा प्रवाहित करने पर द्वितीय कुंडली में जो भी चुंबकीय फ्लक्स का मान परिवर्तित होता है उसे हम क्या कहते हैं, अन्योन्य प्रेरकत्व। अब किसी चुंबकीय क्षेत्र, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई एक चालक लेकर के जाएंगे या चालक को गति कराएंगे तो उसके लिए विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, यानी उसके एक सिरे, चालक के एक सिरा प्लस हो जाता है, दूसरा माइनस, तो विद्युत वाहक बल वो बन जाता है, ठीक है। वो सूत्र होता है बी वी एल, बी है चुंबकीय क्षेत्र, वी वेग है जिस वेग से ले जाया जा रहा है, एल है चालक क्षण की लंबाई।
दस नंबर ई बराबर एक बटा दो B omega L square. B है चुंबकीय क्षेत्र, ओमेगा ओमेगा है कोणीय वेग, ठीक है। किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई चालक जब घुमाया जाएगा तब कितना विद्युत वाहक बल होगा। ये गति कराया जाएगा वो अलग है, सरल रेखीय गति कराया जा रहा है, इसको घुमाया जा रहा है, तो एक बटा दो ओमेगा एल स्क्वायर। ये थे इसके फार्मूले, ठीक है। तो एक बार स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं इसके। तो आगे हम अब चलते हैं न्यूमेरिकल्स पर। तो पहला क्वेश्चन है, सौ फेरों वाली एक कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स। तो फेरों की संख्या सौ दी गई है। कोई एक कुंडली है जिससे जो बद्ध चुंबकीय फ्लक्स या संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स है वो जीरो दशमलव एक सेकेंड में जीरो दशमलव पाँच वेबर से घटकर जीरो दशमलव तीन वेबर रह जा रहा है। यानी कुंडली क्या हो रही है, दूर जा रही है, यह चुंबक जो है दूर जा रहा है कुंडली से। तो कुंडली के सिरों के बीच प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान ज्ञात कीजिए, ये हमको निकालना है। तो जो दिया गया वो हमने लिख दिया है कि एन है फेरों की संख्या, फाई वन है जो प्रारंभ में चुंबकीय फ्लक्स है उसका मान है जीरो दशमलव पाँच वेबर। फाई टू जब हम चुंबक या कुंडली को एक दूसरे से दूर ले जाते हैं तो उसके लिए कितना बच रहा है, अब कितना है जीरो दशमलव तीन वेबर। कितने समय के लिए ऐसा होता है, ये परिवर्तन कितने समय में होता है, जीरो दशमलव एक सेकंड में। ई का मान चाहिए तो इसमें सूत्र लगेगा फैराडे का द्वितीय नियम, माइनस का N D phi upon D T. तो यहाँ वैल्यू रखेंगे, माइनस का एन कितना दिया गया है सौ, डी फाई का मतलब क्या होता है, तो डी फाई का जो मतलब होता है उसका मतलब होता है phi two minus phi one, और ये क्या है हमारा T two minus T one, ठीक है ना, अंतर है डिफरेंस। तो माइनस का हंड्रेड, फाई टू की वैल्यू कितनी है जीरो दशमलव तीन माइनस फाई वन जीरो दशमलव पाँच, टी टू कितने समय की बात हो रही जीरो दशमलव एक सेकेंड। प्रारंभ में कितना समय रहा होगा, जब फाई वन था तो समय कितना रहा होगा जीरो। स्टार्ट तो हमेशा टाइम जीरो से ही लेंगे। अब कितना हुआ जा रहा है तो टी टू, ठीक है, हमेशा टी वन शुरुआत जीरो से ही करते हैं समय की, जीरो। यहाँ से हल करेंगे तो ये कितना बचेगा ऊपर, ऊपर बचेगा माइनस का जीरो दशमलव दो और नीचे जीरो दशमलव एक गुणा में माइनस का हंड्रेड, दशमलव से दशमलव कैंसिल, एक संख्या बाद दशमलव, एक संख्या बाद, ठीक है, दशमलव बाद एक संख्या, एक संख्या हट जाएगा। अब सौ को दो से गुणा कराएंगे तो ये आ जाएगा दो सौ। क्या किसका मान है ये? ई का मान है। यह विद्युत वाहक बल, मात्रक क्या हो जाएगा? वोल्ट। विभव विभवांतर विद्युत वाहक बल, सभी का मात्रक वोल्ट होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कुंडली का क्षेत्रफल जीरो दशमलव जीरो चार मीटर स्क्वायर है तथा इसमें एक हज़ार फेरे हैं, ठीक है। इस कुंडली को पाँच गुणे दस की घात माइनस पाँच वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ये चुंबकीय क्षेत्र होता है, वेबर चुंबकीय फ्लक्स होता है, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर चुंबकीय क्षेत्र। तो इस कुंडली को पाँच गुणे दस की घात माइनस पाँच वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत रखा गया है, क्षेत्र के लंबवत। तो यदि ये, ये कुंडली है ऐसे, तो चुंबकीय क्षेत्र ऐसे है, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र ऐसे है, और इस कुंडली का भी क्षेत्रफल सदिश कैसे होगा? ऐसे, अभी लंबवत बाहर या फिर अंदर, यानी हमेशा लंबवत रखेंगे चुंबकीय क्षेत्र के, तो एंगल कितना बनाएगा क्षेत्रफल सदिश के साथ? जीरो अंश। कुंडली को जीरो दशमलव दो सेकंड में नब्बे अंश के कोण पर घुमाया जाता है। कुंडली से बद्ध अधिकतम चुंबकीय फ्लक्स तथा प्रेरित विद्युत वाहक बल की गणना कीजिए, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स निकालना है और प्रेरित विद्युत वाहक बल। तो क्वेश्चन को देखते हैं, क्षेत्रफल दिया गया है, ठीक है, क्षेत्रफल जीरो दशमलव जीरो चार है, तो दशमलव को दो संख्या पीछे ले जाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा, और चुंबकीय क्षेत्र फेरों की संख्या है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे? चुंबकीय फ्लक्स। चुंबकीय फ्लक्स का मान निकालेंगे, शुरुआत में कितना है। तो उससे पहले क्या है, ये कुंडली जो है ये चुंबकीय क्षेत्र के साथ नब्बे अंश, ये अगर जो चुंबकीय क्षेत्र है तो चुंबकीय क्षेत्र इस वृत्ताकार प्लेट के क्या है, लंबवत है। तो इस सतह का क्षेत्रफल सदिश भी क्या होगा, हमेशा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में लेते हैं। ये है क्षेत्रफल सदिश, या तो सामने या फिर पीछे। तो क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र सामने की ओर जा रहा है, लंबवत इसके जा रहा है, तो इसलिए इधर ही लेंगे। तो बी और ए के मध्य एंगल कितना बनेगा, क्योंकि दोनों एक ही दिशा में है तो एंगल आएगा जीरो अंश। तो फाई वन हमको निकालना है, अभी फाई वन इससे निकालेंगे तब इसके बाद देखेंगे, जब घुमाएंगे इसे तब।
तो सूत्र क्या होता है? सूत्र होता है phi one is equals to N B A cos theta, ये तो बताया था। फेरों की संख्या एन है तो एन कर दिया गया। फाइव वन एन की वैल्यू एक हज़ार, बी ए यानी पाँच गुणे दस की घात माइनस पाँच, ए की वैल्यू चार गुणे दस की घात माइनस दो, कॉस थीटा कितना, दोनों के मध्य एंगल जीरो अंश। तो एक पाँच चौक बीस, ठीक है, और बीस में कितने जीरो आ गए, बीस में एक जीरो आ गया, और यहाँ दो जीरो तीन जीरो चार जीरो, दो गुणे दस की घात चार गुणे में यहाँ पाँच और दो सात, दस की घात माइनस सात, कॉस जीरो अंश का मान कितना होता है एक। तो हल करेंगे तो सात की घात, यहाँ दस की घात माइनस सात, यहाँ चार है, घटेगा तो कितना बचेगा दस की घात माइनस तीन, और गुणे में दो। मात्रक क्योंकि चुंबकीय फ्लक्स है तो इसका मात्रक वेबर होता है। अब जब हम कुंडली को क्या करेंगे, नब्बे अंश के कोण पर घुमाएंगे, तो ऐसे घुमा दिया गया, तो अब क्षेत्र ये चुम ये क्षेत्रफल सदिश हो गया, ठीक है, लंबवत, और चुंबकीय क्षेत्र किधर है, सामने की ओर। एंगल अब कितना बचा, थीटा इज इक्वल्स टू नब्बे अंश आ गया, ठीक है। तो फाई टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वही सूत्र एन बी ए कॉस नब्बे अंश, और क्योंकि कॉस नब्बे अंश का मान क्या होता है जीरो, तो फाई टू की वैल्यू क्या आ गया जीरो। अब हमको ई की वैल्यू निकालनी है, तो उसके पहले हम फ्लक्स निकालते हैं, फ्लक्स कितना बचा, ठीक है। फ्लक्स निकालने के लिए सूत्र बताया गया था, अधिकतम flux phi is equals to phi two minus phi one, यही तो होता है। तो phi is equals to phi two की वैल्यू कितनी है जीरो माइनस फाई वन कितना है आया था दो गुणे दस की घात माइनस तीन, तो हल करेंगे तो ये माइनस का दो गुणे दस की घात माइनस तीन वेबर, ये फाई टू आ गया हमारा। अब हम क्या करेंगे, फाई टू मतलब ये डी फाई है ना, वही डिफरेंस ही तो है। अब सूत्र पता है विद्युत वाहक बल का, माइनस का D phi upon D T, ये हम एन इसलिए नहीं कराए क्योंकि साम आगे एन करा चुके हैं पहले से ही, तो यहाँ कोई मतलब। तो माइनस का हल करेंगे, यहाँ पर कितना बचेगा, डी फाई की वैल्यू कितनी देखो दी गई है, डी फाई की वैल्यू ये ये वाला माइनस ये वाला माइनस प्लस दो गुणे दस की घात माइनस तीन, और बटे में कितने समय के लिए होता है, साइन जो टाइम दिया गया था कितना कितना समय में घुमाया जाता है, जीरो दशमलव दो सेकेंड। तो जीरो दशमलव दो ही रख देंगे क्योंकि प्रारंभिक समय कितना था शून्य, दशमलव उठाएंगे ऊपर जीरो बढ़ जाएगा, दो इक्कन दो, दो धाम बीस, दस की घात कितनी एक है प्लस की, तीन है माइनस की, तो दस की घात माइनस दो वोल्ट, और इसे हम क्या लिख सकते हैं, जीरो दशमलव जीरो एक वोल्ट। ये हो जाएगा इसका आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कुंडली के तल से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स निम्न संबंध के अनुसार बदल रहा है। Phi is equals to five T cube plus four T square minus two T plus five, T is equals to twenty five. ये दो सेकेंड, टी बराबर दो सेकेंड पर, टी बराबर दो सेकेंड पर कुंडली में प्रेरित धारा का मान, जबकि कुंडली का प्रतिरोध दस ओम है। तो ये फ्लक्स दिया गया है, दो सेकंड में फ्लक्स कितना बदल रहा है, ठीक है, और उससे धारा कितनी उत्पन्न हो रही है और प्रतिरोध दिया गया है। तो ये फ्लक्स दिया गया है, ठीक है। हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका अवकलन, differentiation with respect to T. तो पाँच तीन पंद्रह, एक्स की पावर एन का अवकलन, एन एक्स की power N minus one, N minus one, N आगे आ जाएगा, एक कम हो जाएगा, कितना बचा दो, चार दूनी आठ, एक पावर कम, दो एक दो, पाँच, क्योंकि इसमें टी है नहीं, क्योंकि टी बदलने पर फाई कितना बदल रहा है, तो ये कांस्टेंट है, इसके टी बदलेगा ही नहीं इसमें, तो ये जीरो हो जाएगा। हमको कितने समय पर निकालना है, दो सेकंड पर, दो सेकंड पर। तो पंद्रह, दो का स्क्वायर, आठ गुणे दो माइनस का दो, दो दूनी चार, पंद्रह चौके साठ, आठ दूनी सोलह माइनस दो, जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छिहत्तर में से दो घटाएंगे चौहत्तर वेबर, ठीक है ना। अब निकाल लेते हैं हम, अब हम क्या निकाल लेते हैं ई, क्योंकि ई बराबर क्या पढ़ा है, माइनस का d phi upon D T, यहाँ बी सफिक्स में लिख दो चुंबकीय क्षेत्र माइनस का, इसकी वैल्यू कितनी आई है seventy four weber volt, seventy four volt, इसका वेबर प्रति सेकंड, ऊपर वेबर नीचे सेकंड। हमको दिया गया प्रतिरोध जो है आर दिया गया, कुंडली का प्रतिरोध जो है दस ओम है, तब हमको क्या निकालना आई, तो आई बराबर क्या पड़ा है वी, कितना है देखो ई का मान, मॉडुलस वैल्यू ले रहे हैं और बटे में आर, विभवांतर बटे प्रतिरोध। ई की वैल्यू कितनी है मॉडुलस वैल्यू, ठीक है, माइनस प्लस दिशा बताता है केवल, हमको वैल्यू चाहिए केवल, चौहत्तर बटे में दस। हल करेंगे तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी सात दशमलव चार एम्पियर।
यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कुंडली का स्वप्रेरकत्व तो 10 हेनरी है, एल का मान दिया गया, प्रतिरोध 6 ओम है। कुंडली के साथ 12 वोल्ट की बैटरी एक स्विच द्वारा जोड़ी गई है तो एक नियत धारा प्रवाहित होती है। यदि स्विच दबाने में 0.1 सेकंड लगता है, ठीक है, तो कुंडली में कितना प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कुंडली का स्वप्रेरकत्व 10 हेनरी है, प्रतिरोध 6 ओम है, वोल्टता दी गई 12 वोल्ट, वोल्टेज दिया गया, हमको विद्युत वाहक बल निकालना है ये ई के लिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले धारा में कितना परिवर्तन है, आई बराबर क्या पढ़ा वी अपान आर, तो वी की वैल्यू 6, आर की वैल्यू कितनी है 12, वी की वैल्यू 12 दी गई है, आर की वैल्यू कितनी आई है 6 दी गई है, छः कन छः, छः दूनी बारह, तो आई बराबर कितने एम्पियर विद्युत धारा है, 2 एम्पियर, 2 एम्पियर की विद्युत धारा है। ई बराबर सूत्र क्या पढ़ा है, मॉडुलस वैल्यू हम लेकर के चलेंगे D I upon D T, वो भी किसके साथ, एल के साथ। एल की वैल्यू 10 है, धारा में कितना परिवर्तन हो रहा है 2 का, कितने समय में 0.1 सेकंड में, है ना। तो 0.1 सेकंड में ये बैटरी कितनी धारा दे रही थी, 2 एम्पियर। दशमलव हटाएंगे तो ऊपर क्या बढ़ जाएगा 0, 20 धाम में 200। विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल कितने वोल्ट आ गया है, 200 वोल्ट। यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंडली का स्वप्रेरकत्व या स्वप्रेरण गुणांक 40 मिली हेनरी है और इसमें प्रवाहित धारा का मान 4 मिली सेकेंड में 1 एम्पियर से 11 एम्पियर हो जाता है। उत्पन्न विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए। तो हमको दिया क्या है, कुंडली का स्वप्रेरकत्व, एल का मान दिया गया है 40 मिली हेनरी, मिली हटाएंगे 10 की घात माइनस तीन जोड़ देंगे, ठीक है। अब कितने समय की बात हो रही है, टी बराबर, टी बराबर 4 मिली सेकेंड की बात हो रही है। मिली हटाएंगे तो बताया गया था 10 की घात माइनस तीन जुड़ जाएगा सेकेंड। विद्युत धारा शुरुआत में 1 एम्पियर थी, 1 एम्पियर से कितनी हो जाती है, आई टू बराबर 11 एम्पियर हो जाती है। क्या निकालना है, ई का मान निकालना है। ई के लिए सूत्र बताया गया था माइनस का L D I upon D T, तो ई बराबर माइनस एल की वैल्यू 40 गुणे दस की घात माइनस तीन इंटू में डी आई, डी आई क्या होता है, यानी कि I two minus I one होता है, और समय नीचे T two minus T one, time तो हमने बताया ही था कैसे बदलता है। 40 गुणे दस की घात माइनस तीन, आई टू कितना है ग्यारह, I one कितना है एक, टाइम कितना है चार गुणे दस की घात माइनस तीन। शुरुआत में टाइम शुरुआत कहाँ से करते हैं हमेशा? जीरो से। तो चार इक्कन चार, चार धाम में चालीस, दस की घात माइनस तीन माइनस तीन कैंसिल। यहाँ से क्या है, ग्यारह में से एक घटाएंगे तो कितना बचा दस, आगे कितना है माइनस दस, दस धाम कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा। जब हम ई की मॉडुलस वैल्यू की बात करेंगे तो ये कितने वोल्ट की हो जाएगी, सौ वोल्ट की हो जाएगी। ठीक है, ये हो जाएगा इसका आंसर। माइनस जो है ये दिशा बताता है और हमको केवल वैल्यू चाहिए। ठीक है, तो ये लेंज के नियम के अनुसार माइनस आ जाता है इसमें, बस और कुछ नहीं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रेरक में बहने वाली धारा आई बराबर पाँच प्लस सोलह टी है द्वारा दी जाती है, जहां टी सेकंड में है। इसमें स्वप्रेरण स्वविद्युत वाहक बल जो है दस मिली वोल्ट है, या विद्युत वाहक बल दस मिली वोल्ट है। निकालना क्या हमको, नंबर एक स्वप्रेरकत्व और दूसरा टी बराबर एक सेकंड पर प्रेरक में संचित ऊर्जा तथा इसको प्रदान की गई शक्ति। तो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ई का मान दस मिली वोल्ट दिया गया, धारा का मान इसमें टी दिया गया। ठीक है, और सूत्र क्या होता है, ई हम केवल वैल्यू लेकर के चलते हैं। ठीक है, L D I upon D T. तो हल करेंगे तो E equals to L D I upon D T. तो D I upon D T निकालने के लिए इसका क्या करेंगे, टी के सापेक्ष अवकलन। तो D D T of I, पाँच के साथ टी नहीं तो ये जीरो, सोलह के साथ पावर कितनी एक, एक है तो कितनी बची जीरो, जीरो का मतलब पावर जीरो है तो उसका मान एक, तो सोलह एम्पियर प्रति सेकंड। तो यहाँ वैल्यू पुट करेंगे, दस मिली मतलब दस की घात माइनस तीन, दस मिली वोल्ट है ना, बराबर एल गुणे D I upon D T कितना है सोलह, ये कितना सोलह कहाँ जाएगा नीचे, एल की वैल्यू सोलह गुणे दस की घात माइनस तीन बटे दस गुणे दस की घात माइनस तीन बटे सोलह, दो से काटेंगे ये पाँच बचेगा, ये कितना बचेगा आठ, भाग देंगे तो जीरो दशमलव छः दो पाँच ही तो आएगा, गुणे दस की घात माइनस तीन। इसका मात्रक क्या होता है, हेनरी होता है। यही क्या बन जाएगा आंसर। इसे ऐसे भी लिख सकते हैं जीरो दशमलव छः दो पाँच दस की घात माइनस तीन मतलब मिली होता है, मिली हेनरी आ जाएगा ये आंसर। अब क्या करना है, टी बराबर कह रहा है एक सेकंड पर, टी बराबर एक सेकंड पर प्रेरक में संचित ऊर्जा यू का मान निकालना है। और यू बराबर सूत्र एक बटा दो एल आई स्क्वायर बताया गया था कि नहीं बताया गया था। तो आई कितना दिया गया था, आई के लिए एक समीकरण दिया गया था, I is equals to पाँच प्लस सोलह टी। तो टी की वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पर पाँच प्लस सोलह टी की वैल्यू कितने सेकंड में, एक सेकंड में, तो एक सोलह एकन सोलह पाँच इक्कीस एम्पियर धारा दी गई।
ठीक है, इतने समय पर धारा कितनी जा रही है, इक्कीस एम्पियर। तो एक बटा दो एल का मान कितना दिया गया, जीरो दशमलव छः दो पाँच गुणे दस की घात माइनस तीन, आई का मान यानी इक्कीस का स्क्वायर। ठीक है, हल करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, एक सौ सैंतीस दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस तीन जूल। ठीक है ना, यही इसका क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा। तीन संख्या आगे दशमलव लेकर के चले जाएंगे तो जीरो दशमलव एक तीन सात आठ जूल ये भी कह सकते हैं, इतना भी हो सकता है। अब क्या निकालनी है, शक्ति। इसी टाइम पर जो शक्ति P equals to V I बताया गया था एक फार्मूला, क्योंकि यहाँ पर कुंडली में बात हो रही है, प्रेरक की बात हो रही है, तो प्रेरक के लिए कितना होगा, विद्युत वाहक बल ई होता है इंटू आई। तो ई का मान कितना दिया गया था, दस मिली वोल्ट, मिली मतलब दस की घात माइनस तीन। आई का मान कितना आया है इसी टाइम पर, इक्कीस। तो हल करेंगे तो यहाँ पर दो सौ दस, इक्कीस दाम में दो सौ दस गुणे दस की घात माइनस तीन। तीन संख्या आगे दशमलव लेकर के चले जाएंगे, जीरो दशमलव दो एक। ठीक है, पी का मात्रक क्या होता है, वाट होता है, या फिर माइनस तीन हटा करके यहाँ पर वाट डायरेक्ट लिख दो, माइनस तीन हटाएंगे दस के ये मिली लिख देंगे, यही क्या बन जाएगा इसका आंसर। तो ये थे विद्युत चुंबकीय प्रेरण के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन।